जय हिंद मित्रों, कल्याणी आईएएस अकेडमी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज की इस वीडियो में हम अध्ययन करेंगे मध्य प्रदेश के अंतर्गत आने वाले उद्योगों का, कि आखिर मध्य प्रदेश में जो उद्योग लगाए गए हैं वो किन आधारों पर लगाए गए हैं और कहां पर लगाए गए हैं। साथ ही साथ मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था पर उद्योगों का क्या प्रभाव पड़ता है, या हम किसी देश या प्रदेश की अर्थव्यवस्था की बात करें कि किसी देश की अर्थव्यवस्था को कैसे चिन्हित किया जाता जा सकता है कि वह विकसित है, विकासशील है या फिर अल्प विकसित है, तो उसको चिन्हित करने के लिए सबसे बड़ा योगदान होता है उद्योग क्षेत्र का। तो यदि हमें मध्य प्रदेश के विषय में पता होगा कि मध्य प्रदेश में कौन-कौन से उद्योग लगाए गए हैं, कहां पर लगाए गए हैं, तो मध्य प्रदेश की विकास की सीढ़ी का भी हम अनुमान लगा सकते हैं। तो बात करें कि मध्य प्रदेश खनिज संसाधन की दृष्टि से संपन्न राज्य, जैसे कि हमने खनिज संसाधन में अध्ययन किया था कि मध्य प्रदेश खनिज संसाधन की दृष्टि से तो संपन्न था, लेकिन इसके उत्खनन के क्षेत्र में यह बहुत ही पिछड़ा हुआ था। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर लगभग 25 प्रकार के खनिज पाए जाते हैं, लेकिन सिर्फ 8 प्रकार के खनिजों का ही क्या किया जा रहा है, उत्खनन किया जा रहा है। उसी तरीके से जिस तरीके से खनिज संसाधन में तो है लेकिन उसको उसके उत्खनन में पिछड़ा हुआ है, उसी तरीके से यहाँ पर बहुत सारी दशाएं तो हैं उद्योग के उत्पन्न होने की, लेकिन औद्योगिक दृष्टि से मध्य प्रदेश अभी भी पिछड़ी हुई अवस्था में आता है। मध्य प्रदेश को विकसित राज्य बनाने के लिए सरकार ने अलग-अलग समय पर क्रमबद्ध रूप से कई परिवर्तन किए हैं, कई नीतियां लागू की हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश औद्योगिक नीति उन्नीस सौ चौरानबे के द्वारा जो मध्य प्रदेश के मृतप्राय उद्योग थे उनको जीवंत बनाने का उद्देश्य, उनको जीवंत बनाने का प्रयास किया गया था। इसमें सरकार सफल भी हुई थी। बहुत सारे उद्योग ऐसे थे जो कि मृतप्राय हो चुके थे, जो कि रुग्ण उद्योगों की श्रेणी में आ चुके थे, उन्हें जीवंत करने का प्रयास किया गया था। साथ ही साथ मुख्यमंत्री द्वारा समय समय पर इन्वेस्टर मीट के द्वारा प्रदेश में जो विदेशी एफडीआई होता है, विदेशी कंपनियां होती हैं या निवेशक होते हैं, उन्हें मध्य प्रदेश की ओर आकर्षित करने का, मध्य प्रदेश में बुलाने का न्योता दिया गया और मध्य प्रदेश में बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनियां आई भी। आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश में IT firm की स्थापना हो चुकी है। साथ ही साथ बहुत सारे कॉरिडोर का भी विकास किया जा रहा है। इनके विकास के साथ ही मध्य प्रदेश में जो उद्योगों के लिए वातावरण है वह बहुत ही सुगम बनाया जा रहा है। तो ऐसे मध्य प्रदेश को, मध्य प्रदेश में जो उद्योग हैं उनको विकसित दृष्टि में लाने के लिए सरकार समय-समय पर बहुत सारे कार्य कर रही है। तो ये तो हमने समझा कि मध्य प्रदेश में उद्योगों की स्थिति है क्या। अब समझते हैं कि मध्य प्रदेश में जो उद्योग हैं उनको वास्तव में कितने आधारों पर वर्गीकृत किया गया है या किन आधारों पर मध्य प्रदेश में उद्योग लगे हुए हैं। तो इन्हें हम मुख्यतः चार आधार पर वर्गीकृत करके देख सकते हैं। कौन-कौन से आधार हैं उनको समझने का प्रयास करते हैं मध्य प्रदेश में उद्योगों के वर्गीकरण के आधार पर। तो मध्य प्रदेश में इनका वर्गीकरण चार आधार पर किया गया है। पहला है खनिज आधारित उद्योग, दूसरा है कृषि आधारित उद्योग। खनिज आधारित उद्योग जो खनिज पर आधारित हैं, अर्थात खनिज उनके लिए कच्चे माल का काम करता है और उनसे नई चीजें बनती हैं। दूसरा होता है कृषि आधारित उद्योग, इसके लिए जो कृषि से निकला हुआ उत्पाद होता है वह इसके लिए कच्चे माल का काम करता है। तीसरा भाग होता है वन आधारित उद्योग, अर्थात वन से निकलने वाले उत्पाद इन उद्योगों के लिए कच्चे माल का कार्य करते हैं। साथ ही साथ चौथा है रसायन एवं गैस आधारित उद्योग। तो मध्य प्रदेश में जो उद्योगों की स्थिति है या उद्योगों का वर्गीकरण है वह चार आधार पर किया जाता है। कौन-कौन से आधार हैं? तो वह खनिज आधारित उद्योग, कृषि आधारित उद्योग, वन आधारित, रसायन और गैस आधारित उद्योग। आपके सिलेबस में स्पष्ट तौर पर दिया गया है कि आपको खनिज, कृषि और वन आधारित उद्योगों का अध्ययन करना है, लेकिन हम खनिज और आधारित उद्योग का भी, सॉरी, रसायन और गैस आधारित उद्योग का भी अध्ययन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे टॉपिक को, जिसमें सबसे पहले हम उठाते हैं खनिज आधारित उद्योग। खनिज आधारित उद्योग में हमें किन-किन उद्योगों का अध्ययन करना है, तो इसमें हम सीमेंट उद्योग का अध्ययन करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि हमारे यहाँ चूना पत्थर की विशाल चट्टानें पाई जाती हैं, उत्तम श्रेणी का चूना पाया जाता है और चूना पाए जाने के कारण मध्य प्रदेश में सीमेंट उद्योग स्थापित किए गए हैं। साथ ही साथ चीनी मिट्टी उद्योग, चूंकि मध्य प्रदेश में फायर क्ले की उपलब्धता है और फायर क्ले की उपलब्धता होने के कारण यहाँ पर चीनी मिट्टी के उद्योग भी स्थापित किए गए हैं। साथ ही साथ हीरा उद्योग, आपको पता है कि विंध्यन क्रम की जो चट्टानें हैं, विंध्यन क्रम की जो शैलें हैं, वहां पर उच्च श्रेणी का हीरा निकाला जाता है, जो कि पन्ना छतरपुर वाले क्षेत्र में आता है। तो यहाँ पर हीरा उद्योग भी लगाए गए हैं, हीरा को परिष्कृत करने के लिए उद्योगों की स्थापना की गई है। भारी विद्युत उपकरण उद्योग, इनकी भी स्थापना की गई है। साथ ही साथ उर्वरक उद्योग और कोयला आधारित उद्योग यहाँ पर स्थापित किए गए हैं। तो हमें खनिज आधारित उद्योग के अंतर्गत क्या-क्या पढ़ना है? सीमेंट उद्योग पढ़ना है, चीनी मिट्टी उद्योग पढ़ना है, हीरा उद्योग पढ़ना है, भारी विद्युत उपकरण उद्योग पढ़ना है, उर्वरक उद्योग पढ़ना है, कोयला आधारित उद्योग और साथ ही साथ बहुत सारे उद्योग हैं, जैसे छाता उद्योग है, साइकिल उद्योग है, बहुत सारे छोटे-छोटे भी उद्योग हैं, उनको भी हम खनिज आधारित उद्योगों के अंतर्गत देखेंगे। फिर बात आती है कृषि आधारित उद्योग की। आखिर हम कृषि आधारित उद्योग में किन-किन उद्योगों का अध्ययन करते हैं? तो कृषि आधारित उद्योग में हम अध्ययन करते हैं चीनी उद्योग का, जो गन्ना होता है, गन्ना एक नगदी फसल होती है और गन्ने से क्या बनाई जाती है? चीनी, शक्कर बनाई जाती है। तो उसकी भी बहुत सारी मिलें मध्य प्रदेश में लगाई गई हैं, तो हम चीनी मिलों का अध्ययन करेंगे। साथ ही साथ सूती कपड़ा उद्योग, जो कि आपको पता है कि मध्य प्रदेश कपास उत्पादन में तीसरा स्थान रखता है। यहाँ पर कपास बहुत अधिक मात्रा में होती है, इसलिए यहाँ पर सूती कपड़ा के भी बहुत सारे उद्योग पाए जाते हैं। साथ ही साथ सोयाबीन तेल उद्योग, रेशम उद्योग, वनस्पति घी उद्योग और इसके साथ ही हम अन्य उद्योगों का भी अध्ययन करेंगे जो कि कृषि उत्पादों पर आधारित होते हैं।
वन आधारित उद्योगों के अंतर्गत हम किन किन उद्योगों का अध्ययन करेंगे? तो इसके अंतर्गत हम कागज उद्योग, बीड़ी उद्योग, लकड़ी चीरने के कारखाने या उसके जो उद्योग डाला, डाले गए हैं उनका अध्ययन करेंगे, कत्था उद्योग, लाख उद्योग और दिया सलाई उद्योग। क्योंकि ये जितने भी उद्योग हैं इनमें कच्चे माल के रूप में वनों से लाई गई लकड़ी या वनों से लाए गए उत्पाद ही काम करते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है? वन आधारित उद्योग। रसायन आधारित या गैस आधारित उद्योग के अंतर्गत हम किन किन उद्योगों का अध्ययन करेंगे? तो इसके इसके अंतर्गत हम तेल शोधक कारखानों का अध्ययन करेंगे, साथ ही साथ डिटर्जेंट कारखाना, उर्वरक तथा कीटनाशक संयंत्रों का अध्ययन करेंगे और पेट्रो रसायन आधारित उद्योगों का अध्ययन करेंगे। तो मध्य प्रदेश में जो उद्योग हैं जिनका वर्गीकरण हमने चार आधार पर किया है, उनके अंतर्गत हम निम्नलिखित उद्योगों का अध्ययन करेंगे। चलिए इनको हम डिटेल्स में समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले उठाते हैं खनिज आधारित उद्योगों को। खनिज आधारित उद्योग में पहला उद्योग क्या था? हमारा सीमेंट उद्योग था। तो अब जैसे ही सीमेंट उद्योग की बात आती है तो आपके मन में प्रश्न आता होगा कि मध्य प्रदेश में ही सीमेंट उद्योग क्यों लगाए गए हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि जब हमने मध्य प्रदेश का डायग्राम देखा था तो मध्य प्रदेश में, मैं थोड़ा सा आपको डायग्राम के रूप में स्पष्ट कर देता हूं कि यहां पर विंध्यन शैल समूह पाया जाता था, विंध्यन शैल था और विंध्यन शैल कि यहाँ पर जो जबलपुर और कटनी वाला क्षेत्र है, कटनी मुड़वारा, यहाँ पर उत्तम श्रेणी का चूना पत्थर पाया जाता है। और चूना पत्थर कहाँ पर पाया जाता है? विंध्यन शैल समूह में पाया जाता है। दो जगह पाया जाता है, एक विंध्यन युग की चट्टानों में पाया जाता है, साथ ही साथ कैमूर सोन सोन घाटी में भी मिलता है। कहाँ पर मिलता है? एक विंध्यन युग की चट्टानों में और एक कैमूर सोन घाटी में मिलता है। यहाँ पर उच्च श्रेणी का चूना मिलने के कारण, चूना पत्थर मिलने के कारण यहाँ पर जगह जगह पर सीमेंट उद्योग को स्थापित किया गया है। देखते हैं आखिर मध्य प्रदेश में कौन कौन से सीमेंट उद्योग स्थापित किए गए हैं और उनका जो संचालन है वो किन कंपनियों द्वारा किया जा रहा है, साथ ही साथ उन उद्योगों द्वारा किस चीज के उत्पाद बनाए जाते हैं। तो सबसे पहला उद्योग है बानमोर फैक्ट्री। सबसे पहले इसी की स्थापना की गई थी सीमेंट उद्योग के रूप में। बानमोर फैक्ट्री कहां पर है? तो यह मुरैना पर है। इसकी स्थापना 1922 में की गई थी और मुरैना के बानमोर में यह स्थित है। तो आपको इस ध्यान रखना है कि यह कहां पर आती है, मुरैना के बानमोर में आती है। उस स्थान के आधार पर ही इस फैक्ट्री का नाम है बानमोर फैक्ट्री। क्लियर है। स्थापना कब की गई थी? 1922 में की गई थी। यह मध्य प्रदेश की सबसे पहली आ, सीमेंट फैक्ट्री है। यहां यदि हम प्रभुत्व या स्वामित्व का बात करें या इसका संचालन कौन सी कंपनी कर रही है, तो वह कर रही है एसीसी सीमेंट कंपनी। कौन सी कंपनी? ACC cement company. पूरा नाम क्या है? Associate cement company. क्या बनाती है? उत्पाद में क्या बनाती है? तो यह आर्द्र विधि द्वारा साधारण पोर्टलैंड सीमेंट का उत्पादन करती है। किसका करती है? साधारण पोर्टलैंड सीमेंट का उत्पादन करती है। फिर ये फैक्ट्री सबसे पहली थी जो खोली गई थी, लेकिन बाद में इसे बंद कर दिया गया। फिर बाद में कौन सी फैक्ट्री खोली गई? कैमूर फैक्ट्री खोली गई। कैमूर फैक्ट्री कहां पर आती है? तो यह कटना के समीप आती है, कैमूर नामक स्थान पर। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1923 में की गई थी। कब की गई थी? 1923 आपको स्थापना वर्ष याद रखना है यहाँ पर, तो 1923 में की गई थी। स्थान क्या है? कटनी के समीप कैमूर नामक स्थान पर। इस पर स्वामित्व किसका है? तो इस पर भी स्वामित्व एसीसी कंपनी का है। और बात करें यह क्या, किस चीज का निर्माण करती है, तो यह एस्बेस्टास तथा सीमेंट की चादरें बनाती हैं। हमने एस्बेस्टास जब हम खनिज संसाधन पढ़ रहे थे तो उसमें मैंने बताया था एस्बेस्टास से चादरें बनाई जाती हैं। तो इसमें एस्बेस्टास और सीमेंट की चादरें बनाने का कारखाना है और आर्द्र विधि द्वारा चादरें बनाने का कारखाना भी है, मतलब आर्द्र विधि द्वारा भी यहाँ पर चादरें बनाई जाती हैं। अगली फैक्ट्री का नाम है सतना फैक्ट्री। क्या नाम है? सतना फैक्ट्री। नाम से ही सिद्ध होता है कि यह कहां पर होगी, तो यह सतना में होगी। इसकी स्थापना कब की गई थी? तो उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी। कब की गई थी? 1959 में की गई थी। स्वामित्व किसका है? तो ध्यान रखना यहां पर स्वामित्व है बिड़ला जूट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का। किसका है? बिड़ला जूट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का। एसीसी का कहां पर था? तो एसीसी का कैमूर में था और कहां था? बानमोर में था। दो जगह एसीसी सीमेंट का था। सतना में किसका है? तो बिड़ला जूट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का है। यह क्या बनाती है? तो यह भी पोर्टलैंड सीमेंट का निर्माण करती है। किसका निर्माण करती है? पोर्टलैंड सीमेंट का। फिर अगली कंपनी है जिसे मेहर फैक्ट्री कहते हैं। तो मेहर फैक्ट्री भी कहां पर स्थित है? तो यह भी सतना में है और इसकी स्थापना कब की गई थी? 1980-81 में की गई थी। कब की गई थी? 1980 और इक्यासी में, और ये भी सतना में है। सतना में है तो इस पर स्वामित्व किसका होगा? उसी का जिसका सतना फैक्ट्री पे था, बिड़ला जूट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी। किसका है? बिड़ला जूट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी। तो ध्यान रखना एसीसी कंपनी का दो जगह स्वामित्व रहा है और बिड़ला जूट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का भी दो जगह पर स्वामित्व है, इनकी दो जगह पर फैक्ट्री कार्य कर रही है। नीमच फैक्ट्री, नीमच फैक्ट्री की स्थापना भी 1980-81 में हुई थी। और नीमच, ध्यान रखना नाम है नीमच, लेकिन यह नीमच में नहीं आती, ये कहां पर आती है? मंदसौर में आती है। तो आपको इस चीज को ध्यान रखना है नीमच फैक्ट्री लिखते वक्त कि ये कहां पर है और इसकी स्थापना कब हुई है। अन्य फैक्ट्री की बात करें तो यहां पर छिंदवाड़ा में जामुल फैक्ट्री है और रीवा में जेपी सीमेंट फैक्ट्री है। तो आपको सीमेंट फैक्ट्री के विषय में इतनी जानकारी रखनी है। यदि 50 शब्द में आपसे पूछ लिया जाता है कि मध्य प्रदेश में सीमेंट फैक्ट्री के विषय में लिखिए, तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि सीमेंट फैक्ट्रियां कहां पर हैं। और मान लीजिए 200 शब्दों में क्वेश्चन आ जाता है कि सीमेंट फैक्ट्री के विषय में लिखिए, तो सीमेंट फैक्ट्री के विषय में मैंने इतनी सारी आपको जानकारी दी है कि आपका दो सौ शब्दों का क्वेश्चन भी पूरा हो जाएगा। आपको बताना पड़ेगा कि मध्य प्रदेश में चूना पत्थर कहां पर पाया जाता है, किस किस्म का है, किन चट्टानों में मिलता है और उसके कारण कहां कहां पर फैक्ट्रियां लगाई गई हैं। फिर हमने इतनी सारी फैक्ट्री पड़ी हैं, जैसे कि बानमोर मुरैना में पड़ी थी, कैमूर कटनी में पड़ी थी, सतना पड़ी है, मेहर पड़ी है, नीमच पड़ी है और अन्य फैक्ट्रियों में जामुल फैक्ट्री और जेपी सीमेंट। इन फैक्ट्रियों में आपको स्वामित्व भी बताना है और कब इनकी स्थापना की गई है और कौन से उत्पाद बनते हैं, इन सभी का विवरण आपको देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं चीनी मिट्टी उद्योग। चीनी मिट्टी, आपने चीनी मिट्टी के बर्तन देखे होंगे। आपको पता है कि मध्य प्रदेश में फायर क्ले की उपलब्धता है और फायर क्ले की उपलब्धता होने के कारण यहां पर बहुत सारे चीनी मिट्टी के उद्योग भी लगाए गए हैं।
चीनी मिट्टी के उद्योग से मतलब चीनी मिट्टी द्वारा बनाए जाने वाले बर्तनों के उद्योग। चलिए हम समझने का प्रयास करते हैं कि चीनी मिट्टी के कौन-कौन से बर्तन कहां-कहां पर बनाए जाते हैं। तो यदि हम चीनी मिट्टी के बर्तनों की बात करें, साधारण से जो बर्तन जो आपको डेली यूज में आते हैं, तो वह ग्वालियर, जबलपुर और रतलाम में बनाए जाते हैं। तीन जगह पर इनकी फैक्ट्री खोली गई है। कहां-कहां पर है? ग्वालियर है, जबलपुर है और रतलाम है। तीनों को आपको ध्यान रखना है। यदि हम बात करें फायर क्ले की ईंटें, फायर क्ले की ईंटें कहां पर बनाई जाती हैं? तो फायर क्ले की ईंटें जबलपुर और कटनी में बनाई जाती हैं। कहां पर बनाई जाती हैं? जबलपुर और कटनी में। प्याली, तस्तरे और अचार के पाट, आपने देखा होगा कि अचार के पाट आते हैं, तस्तरी आती हैं, प्याली आती हैं जिनमें आप चाय पीते हैं। तो इनका निर्माण कहां पर होता है? तो इनका निर्माण होता है जबलपुर में। कहां पर होता है? जबलपुर में होता है। दूध, चाय आदि के जो बर्तन चीनी मिट्टी के बनाए जाते हैं वह बनाए जाते हैं ग्वालियर में। तो ध्यान रखना, प्याले, तस्तरी और अचार के पाट जबलपुर में बनाए जाते हैं। साथ ही साथ चाय और दूध के जो बर्तन हैं वो कहाँ पर बनाए जाते हैं? वो ग्वालियर में बनाए जाते हैं। किले से पाइप तथा जो बेसिन होते हैं जिनमें आप हाथ धोते हैं, जिनका यूज करते हैं, तो ये जो बेसिन कहाँ बनाए जाते हैं? तो ये जबलपुर और कटनी में बनाए जाते हैं। कहाँ पर बनाए जाते हैं? जबलपुर और कटनी में। तो ये आपको ध्यान रखना है कि चीनी मिट्टी के बर्तन ग्वालियर, जबलपुर और रतलाम में बनाए जाते हैं। फायर क्ले की ईंटें जबलपुर कटनी में बनाई जाती हैं। प्याले, तस्तरी, अचार के पाट जबलपुर में बनाए जाते हैं। दूध और चाय के जो बर्तन होते हैं वह जबलपुर में बनाए जाते हैं। किले के पाइप और बेसिन कहाँ पर बनाए जाते हैं? जबलपुर और कटनी में बनाए जाते हैं। बात करते हैं हम हीरा उद्योग की। तो हीरा उद्योग में क्या किया जाता है? हीरा निकाला नहीं जाता, हीरे का परिष्करण किया जाता है, आभूषण बनाए जाते हैं। तो हीरे के परिष्कृत हेतु मध्य प्रदेश में उद्योग लगाए गए हैं। उदाहरण के लिए मेजर्स विजय कुमार इंटरनेशनल द्वारा कहां पर लगाया गया है? ध्यान रखना, पीथमपुर में लगाया गया है। हीरे का उत्पादन कहां पर होता है? आपको पता होगा, छतना, पन्ना, सतना, छतरपुर, इनसे हीरा निकाला जाता है। लेकिन हीरे का परिष्कृत जो केंद्र है या इसके लिए जो उद्योग लगाया गया है वह कहां पर लगाया गया है? पीथमपुर में लगाया गया है। और पीथमपुर किस जिले के अंतर्गत आता है? तो ध्यान रखना, यह धार जिले के अंतर्गत आता है। किसके जिले के? धार जिले के अंतर्गत आता है। इसे मध्य प्रदेश का डेट्राइट भी कहा जाता है। आगे हम इसके डिटेल, इसको डिटेल्स में पढ़ेंगे। भारी विद्युत उपकरण, भारी विद्युत उपकरण तो मशीनों के जो भारी उपकरण बनाए जाते हैं, बड़े-बड़े इंजन बनाए जाते हैं, तो उनके लिए भी एक हमारे यहाँ पर बहुत सारे उद्योग लगाए गए हैं। जैसे कि भारत हैवी इलेक्ट्रिकल नामक प्रसिद्ध इकाई की स्थापना 1960 में की गई थी। किस देश के सहयोग से की गई थी? तो यह ब्रिटेन के सहयोग से की गई थी। और ब्रिटेन के सहयोग से करने के बाद ये स्थापित कहाँ पर किया गया? तो यह भोपाल में स्थापित है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि जो भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स है इसकी स्थापना 1960 में ब्रिटेन की सहायता से भोपाल में की गई है। यह क्या करता है? तो यह सार्वजनिक क्षेत्र में बिजली का भारी सामान बनाता है। क्या बनाता है? बिजली के भारी सामान बनाने के यहाँ पर कारखाने हैं। यहाँ पर क्या-क्या बनाया जाता है? तो यहाँ पर बाष्प एवं जल के टरबाइन बनाए जाते हैं, जनरेटर, ट्रांसफार्मर, स्विच गियर आदि का निर्माण किया जाता है। किस किस का निर्माण किया जाता है? जल और बाष्प के टरबाइन बनाए जाते हैं। इसके बाद जनरेटर, ट्रांसफार्मर, स्विच गियर आदि का यहाँ पर निर्माण किया जाता है। बात करते हैं उर्वरक उद्योग का।
तो आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश में रॉक फॉस्फेट बहुता मात्रा में पाया जाता है, इसमें प्रथम स्थान भी रखता है मध्य प्रदेश। तो जो रॉक फॉस्फेट पाया जाता है और यह कहाँ पर पाया जाता है, तो झाबुआ में पाया जाता है। कहाँ पर पाया जाता है? झाबुआ में। और रॉक फॉस्फेट जब मैं पढ़ा रहा था तो वहाँ पे बताया था कि रॉक फॉस्फेट का उपयोग क्या बनाने में किया जाता है, उर्वरक बनाने में किया जाता है। तो ध्यान रखना, जिस तरीके से हीरे का उत्पादन कहीं और हो रहा था, लेकिन हीरे के लिए जो केंद्र बनाया गया है, जो परिष्कृत केंद्र बनाया गया, वो कहीं और पीथमपुर में बनाया गया। उसी तरीके से जो उर्वरक है, उर्वरक के लिए जो रॉक फॉस्फेट है उसका उत्पादन कहाँ से होता है? झाबुआ से होता है। लेकिन उर्वरक बनाने का कारखाना कहाँ पर खोला गया है? गुना में खोला गया है। ये आपको ध्यान रखना है, दोनों ही अलग अलग हैं। तो उर्वरक बनाने का कारखाना कहाँ है? गुना। और रॉक फॉस्फेट कहाँ से निकाला जाता है? झाबुआ से। कोयला आधारित उद्योग, तो कोयला आधारित उद्योग मध्य प्रदेश में एनटीपीसी तथा मध्य प्रदेश विद्युत मंडल द्वारा अनेक ताप विद्युत गृह स्थापित किए गए हैं। अनेक ताप विद्युत गृह से मतलब जैसे कि हम लोगों ने पढ़े थे मध्य प्रदेश में परंपरागत गैर ऊर्जा संसाधन, परंपरागत ऊर्जा संसाधन, परंपरागत ऊर्जा संसाधनों में हमने दो संसाधन पढ़े थे, एक ताप विद्युत संयंत्र पढ़े थे और एक जल विद्युत संयंत्र पढ़े थे। ताप विद्युत संयंत्र के जगह मैंने बताया था कि आठ स्थानों पर नौ अलग अलग ताप विद्युत केंद्र खोले गए हैं। तो वही ताप विद्युत केंद्र जहां से ऊर्जा उत्पन्न की जाती है वह क्या है? उद्योग है ऊर्जा उत्पन्न करने के, तो उन्हें ही हम कोयला आधारित उद्योग के अंतर्गत पढ़ते हैं। जैसे कि चांदनी ताप विद्युत केंद्र जो कि सबसे पहला है, विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र जो कि सबसे बड़ा है, सतपुड़ा ताप विद्युत केंद्र, ऐसे ही बहुत सारे हैं, संजय ताप विद्युत केंद्र है, बांधवगढ़ ताप विद्युत केंद्र है, पेंच ताप विद्युत केंद्र है। तो ये बहुत सारे ताप विद्युत केंद्र हैं जो मध्य प्रदेश के अंतर्गत खोले गए हैं, जिन्हें हम कोयला आधारित उद्योगों के अंतर्गत रखते हैं। अन्य उद्योग भी हैं, ये तो मुख्य मुख्य उद्योग हो गए। इसके अलावा भी मध्य प्रदेश में खनिज आधारित कौन कौन से उद्योग पाए जाते हैं, जैसे कि तांबा। हमें पता है कि तांबा सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में कहां पर निकाला जाता है, तो बालाघाट से निकाला जाता है। और बालाघाट में मलाजखंड की खानें हैं। कहां पर हैं? बालाघाट में है मलाजखंड की खानें, मलाजखंड का स्थान है, वहां से तांबा बहु बहुत ज्यादा मात्रा में निकाला जाता है। तो वहीं पर तांबा उद्योग भी स्थापित किए गए हैं। साथ ही साथ स्लेट बनाने के उद्योग मंदसौर में स्थापित किए गए हैं। मैंगनीज उद्योग, मैंगनीज भी सबसे ज्यादा कहाँ निकाला जाता है, तो बालाघाट से निकाला जाता है और छिंदवाड़ा। तो यहाँ पर बालाघाट और छिंदवाड़ा में मैंगनीज उद्योग स्थापित किए गए हैं। साइकिल बनाने के उद्योग कहाँ पर हैं? गुना में खोले गए हैं। कहाँ पर खोले गए हैं? गुना में खोले गए हैं। तो मध्य प्रदेश के अंतर्गत खनिज आधारित उद्योग के अंतर्गत इतने सारे उद्योग आते हैं। और भी हैं, छोटे छोटे हैं, लेकिन इतने महत्व नहीं रखते हैं। जितनी महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए जरूरी है, एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, वो मैंने यहां पर कवर करने का प्रयास किया है। चलिए अब हम बात करते हैं मध्य प्रदेश में कृषि आधारित उद्योग कि कृषि पर आधारित उद्योग कौन-कौन से हैं, अर्थात ऐसे कौन-कौन से उद्योग हैं जिनके लिए कृषि से निकलने वाला उत्पाद कच्चे माल के रूप में कार्य करता है। तो आपको पता होगा कि जो मध्य प्रदेश वह कृषि प्रधान राज्य है, हमारा भारत भी कृषि प्रधान राज्य देश है और मध्य प्रदेश भी कृषि प्रधान राज्य है। मध्य प्रदेश की सत्तर परसेंट जनसंख्या गाँवों में निवास करती है और यदि बात करें कि कृषि पर कितनी जनसंख्या निर्भर है, तो उनहत्तर दशमलव प्रतिशत जनसंख्या वह कृषि पर निर्भर है। मध्य प्रदेश में कृषि आधारित उद्योग इसीलिए बहुत ज़्यादा हैं और कौन-कौन से हैं हम समझने का प्रयास करते हैं। तो पहला उद्योग है चीनी उद्योग। चीनी मतलब शक्कर। शक्कर बनाने के कारखाने कहाँ-कहाँ पर खोले गए हैं और क्यों खोले गए हैं? क्योंकि आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश में गन्ना बहुत मात्रा में उगाया जाता है और गन्ना बहुत अधिक मात्रा में उगाया जाने के कारण इसके, इसके लिए इससे चीनी बनाई जाती है। गन्ने से ही क्या बनती है? चीनी बनती है। तो गन्ने के लिए भी बहुत सारी मिलें खोली गई हैं। कौन-कौन सी मिलें हैं? उन्हीं मिलों को क्या कहा जाता है? चीनी आधारित उद्योग कहा जाता है। समझने का प्रयास करते हैं कौन-कौन सी मिलें हैं। जैसे कि भोपाल शुगर मिल, ध्यान रखना नाम है भोपाल शुगर मिल, लेकिन ये आती कहाँ पर है? सीहोर में आती है। कहाँ पर आती है? सीहोर में। तो भोपाल शुगर मिल सीहोर में है, कैलारस शुगर मिल मुरैना में है, बरलई शुगर मिल, जो बरलई शुगर मिल है वह इंदौर में है और सबसे बड़ी चीनी मिल है। तो आपसे प्रश्न पूछ लिया जाए कि सबसे बड़ी चीनी मिल कौन सी है, तो बरलई है, और कहां पर है, तो यह है इंदौर में है। फिर आती है Dabra sugar mill. Dabra sugar mill कहां आती है? ग्वालियर में आती है। उसके बाद आती है जावरा शुगर मिल। जो जावरा शुगर मिल है वह मध्य प्रदेश की सबसे पहली शुगर मिल है और यह स्थापित है कहां पर? रतलाम में। कहां पर है? रतलाम में। और इसके बाद आती है सारंगपुर शुगर मिल जो आती है राजगढ़ में। तो क्लियर हुआ। और भी शुगर मिलें हैं लेकिन महत्वपूर्ण शुगर मिलें मैंने यहाँ पर आपको कवर करने का प्रयास किया है। कौन कौन सी हैं? Bhopal sugar mill Sehore, Kailaras sugar mill है मुरैना, बरलई शुगर मिल है इंदौर जो कि सबसे बड़ी है, डबरा शुगर मिल है ग्वालियर, जावरा शुगर मिल है रतलाम जो कि प्रथम है, और सारंगपुर शुगर मिल है राजगढ़। तो ये आपको इतनी आप याद कर लीजिए परीक्षा की, मुख्य परीक्षा की दृष्टि से इतनी सफिशियंट है, क्योंकि आप इतना ही लिख पाएंगे, आपके पास ज़्यादा स्कोप भी नहीं है लिखने का। क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं सूती कपड़ा उद्योग। सूती कपड़ा, सूती कपड़ा बनता किससे है? तो सूती कपड़ा किससे बनता है? तो कपास से बनता है। और कपास उत्पादन में यदि हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश का तीसरा स्थान आता है। पहले स्थान पर महाराष्ट्र और दूसरे स्थान पर गुजरात आता है और तीसरा स्थान रखता है मध्य प्रदेश। तो चूंकि मध्य प्रदेश में कपास बहुत अधिक उत्पादित होता है, इसलिए यहाँ पर बहुत सारे सूती सूती कपड़े बनाने के उद्योग खोले गए हैं। इंदौर राज्य सबसे बड़ा कपड़ा उद्योग उत्पादन केंद्र था, ध्यान रखना ये है नहीं है, यहाँ पर था। अभी यहाँ पर बहुत सारे कपड़े मिलें बंद कर दी गई हैं। तो पहले क्या था, इंदौर राज्य सबसे बड़ा हुआ करता था जहाँ पर कपड़ा उद्योग का उत्पादन, कपड़ों का उत्पादन किया जाता था। सूती कारखानों का संकेंद्रण मुख्यतः कहाँ पर है? पश्चिमी मध्य प्रदेश में है, जिनमें इंदौर, ग्वालियर और उज्जैन क्षेत्र आते हैं। तो आपको पता है कि जितने भी उद्योग हैं वो पश्चिमी क्षेत्र में ही हैं, लेकिन जो आपका कपास उत्पादन है वो कहाँ पर होता है? दक्षिण पश्चिम जिलों में ही होता है, जैसे खंडवा हो गया, खरगोन हो गया, और जो आपका इंदौर हो गया, उज्जैन हो गया, यहाँ भी कपास का बहुत अधिक उत्पादन होता है। तो यहाँ पर कपास का उत्पादन अधिक होने के कारण यहाँ पर जो कपड़ा मिले हैं, कपास कपड़ा मिले हैं, वो यहीं पर स्थापित की गई हैं। इनका संकेंद्रण कहाँ किया गया है? यहीं पर इंदौर, उज्जैन और ग्वालियर में किया गया है। वर्तमान में मध्य प्रदेश में पाँच सौ तेरह कारखाने हैं सूती कपड़ा मिलों के। कितने हैं? पाँच सौ तेरह कारखाने। रेशम उद्योग की बात करते हैं तो रेशम जो है कृषि वानिकी पर आधारित उद्योग है। तो क्या है? कृषि वान वानिकी पर आधारित रेशम उद्योग है। इसका मुख्य उद्देश्य है ग्रामों में ही ग्रामीणों को रोजगार उपलब्ध कराना और उनको लाभप्रद साधन के रूप में रोजगार उपलब्ध कराना। गांव में क्या होता है, गांव में सहतूत के वृक्ष लगाए जाते हैं। सहतूत के वृक्षों के द्वारा वहाँ पे इल्लियों का पालन किया जाता है और उन इल्लियों से ही रेशम का उत्पादन किया जाता है। तो रेशम के द्वारा क्या है कि ग्रामीण स्तर पर ही लोगों को रोजगार मिल सके, साथ ही साथ वह वहीं पर रेशम का उत्पादन कर सकें, इसके लिए रेशम उद्योगों को बढ़ावा दिया गया है। मध्य प्रदेश में लगभग 26 जिलों में रेशम उद्योगों की गतिविधियां शामिल हैं। कितने हैं? 26 जिलों में रेशम उद्योगों की गतिविधियों को शामिल किया गया है। कृत्रिम रेशे के कपड़े, तो कृत्रिम रेशे की बात करें तो इसके कारखाने इंदौर, ग्वालियर, नागदा, उज्जैन और देवास में हैं। कहाँ कहाँ पर हैं? इंदौर में, ग्वालियर में, नागदा में, उज्जैन में और देवास में हैं। तो इन क्षेत्रों पर कृत्रिम रेशे बनाने के उद्योग खोले गए हैं। यहाँ पर उद्योगों के माध्यम से रेशम बनाया जाता है, रेशे बनाए जाते हैं। ग्रेसम मिल नागदा, इसका नाम है ग्रेसम मिल नागदा। यह कृत्रिम रेशे कृत्रिम रेशे बनाने की मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कारखाना है। तो यह प्रश्न पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश में कृत्रिम रेशे बनाने का सबसे बड़ा कारखाना कौन सा है, तो आपको लिखना पड़ेगा ग्रेसिम मिल नागदा। क्या नाम है इसका पूरा? ग्रेसिम मिल नागदा। यह कृत्रिम रेशे बनाने की मध्य प्रदेश की सबसे बड़ा उद्योग है। सोयाबीन उद्योग की बात कर लेते हैं तो जो सोयाबीन है वो मध्य प्रदेश में बहुत ज़्यादा उत्पादित किया जाता है। और कहाँ पर इसका उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है? तो पश्चिमी मध्य प्रदेश में। कहाँ पर? जो इंदौर उज्जैन वाला क्षेत्र है यहाँ पर, या मालवा वाला रीजन है, यहाँ पर सोयाबीन का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है। यदि हम सोयाबीन के उत्पादन की बात करें कि मध्य प्रदेश देश में कौन सा स्थान रखता है, तो सोयाबीन के उत्पादन में भी मध्य प्रदेश पहला स्थान रखता है। यहाँ पूरे देश का अस्सी प्रतिशत सोयाबीन ही उगाया जाता है। तो मध्य प्रदेश में सोयाबीन के तेल से निकलने के लिए यहाँ पर सॉल्वेंट एक्सट्रैक्ट प्लांट लगाए गए हैं और इस हेतु केंद्रीय पूंजी से उज्जैन तथा बड़वाह में सहकारिता के आधार पर एक एक कारखाना भी खोला गया है। एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन कारखाना कहां पर खोला गया है? तो उज्जैन में खोला गया है। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि सोयाबीन अनुसंधान केंद्र कहां पर है? उज्जैन में है। ये बहुत कंफ्यूज करता है, आपसे बार बार प्रश्न पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश में सबसे बड़ा सोयाबीन का कारखाना कहाँ है, तो आप इंदौर और उज्जैन में कंफ्यूज हो जाते हैं। ध्यान रखना, कारखाना उज्जैन में है, लेकिन इसका जो अनुसंधान होता है, अनुसंधान का केंद्र वह इंदौर में है। क्लियर हुआ? सोयाबीन तेल उद्योग। बात करते हैं हम वनस्पति घी उद्योग। वनस्पति घी साधारण सी भाषा में आप इनको डाल्टा कहते हैं, लेकिन डाल्टा वास्तव में वनस्पति घी नहीं है। डाल्टा एक कंपनी है जो कि सबसे पहली कंपनी थी वनस्पति घी बनाने की, लेकिन उसका प्रचार इतना ज़्यादा हुआ कि लोग अब वनस्पति घी को डाल्टा के नाम से ही जानने लगे हैं। तो वनस्पति घी अलग है, ध्यान रखना। डाल्टा क्या है? कंपनी का नाम है जो कि वनस्पति घी बनाती थी। वनस्पति घी की बात करते हैं तो इसके कारखाने मुख्य रूप से कहां पर? गंजवा सौदा विदिशा, जबलपुर, खंडवा, ग्वालियर आदि में है। कहां कहां पर है? गंजवा सौदा मतलब विदिशा में है, यह प्रमुख स्थान है। इसके अलावा भी जबलपुर, खंडवा और ग्वालियर में इसके कारखाने खोले गए हैं।
प्रदेश में वनस्पति घी के लगभग कितने कारखाने हैं? दस कारखाने हैं। कितने कारखाने हैं? दस। ये आपको ध्यान रखना है। अन्य उद्योग की बात करते हैं जो कि कृषि आधारित हैं, कौन-कौन से हैं? तो एक चावल मिल है, चावलों की मिल भी लगाई गई है। आपको पता है कि पूर्वी मध्य प्रदेश में चावल की खेती बहुत ज़्यादा होती है, चावल का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है। यदि छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग नहीं होता तो मध्य प्रदेश चावल उत्पादन में प्रथम स्थान रखता, लेकिन अलग हो जाने के बाद, जो कि छत्तीसगढ़ है, चावल का कटोरा कहा जाता है, वह अलग हो जाने के बाद मध्य प्रदेश का जो पूर्वी क्षेत्र है बस उतना ही बचा हुआ है जहां पर चावल का उत्पादन किया जाता है। लेकिन इसकी जो मिलें हैं वो कहां पर खोली गई हैं? वह भोपाल, इंदौर, जबलपुर और रीवा में खोली गई हैं। कहां पर खोली गई हैं? भोपाल, इंदौर, जबलपुर और रीवा में। इसके बाद जो दाल मिलें हैं वो भी इंदौर, उज्जैन और सागर में खोली गई हैं। साथ ही साथ सरसों की जो मिलें हैं, सरसों सरसों का उत्पादन कहां पर होता है? तो आप जो भिंड मुरैना वाला रीजन देख रहे हैं, उत्तरी मध्य प्रदेश की बात करें तो वहां पर सरसों का उत्पादन बहुत मात्रा में होता है। तो उसकी कारखाने भी कहां पर खोले गए हैं, मिलें भी कहां पर हैं? तो वह मुरैना में खोली गई हैं। अब बात करते हैं हम वनों पर आधारित उद्योग। तो क्लियर है, अभी तक हमने क्या क्या किया? हमने खनिज आधारित उद्योगों का अध्ययन कर लिया है, साथ ही साथ कृषि आधारित उद्योगों का अध्ययन कर लिया है कि खनिज पर आधारित कौन कौन से उद्योग हैं, किसके द्वारा संचालित किए जा रहे हैं, क्या उत्पाद वो बना रहे हैं, उनकी स्थापना कब हुई है। इसी तरीके से हमने कृषि उद्योगों का भी अध्ययन किया। अब हम बात करते हैं वनों पर आधारित उद्योग की। वनों से निकलने वाली जो मुख्य उत्पाद है, वनों से निकलने वाले मुख्य उत्पाद हैं, वह किन उद्योगों के लिए कच्चे माल का कार्य करते हैं। तो मध्य प्रदेश में वनों की प्रचुरता होने के कारण, वनों की दृष्टि से हम देखें तो मध्य प्रदेश प्रथम स्थान रखता है कि क्षेत्रफल के हिसाब से वन मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। तो यहाँ पर वन आधार, जो वन आधारित उद्योग हैं उनका पर्याप्त विकास हो पाया है। क्यों? क्योंकि क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन पाए जाते हैं। तो उद्योग की बात करते हैं तो पहला उद्योग है कागज उद्योग। कागज किससे बनाता बनाया जाता है? तो यह पेड़ों की लकड़ी से बनाया जाता है, बुरादे से बनाया जाता है। क्लियर है? तो चलिए समझने का प्रयास करते हैं कागज उद्योग कहां कहां पर कौन-कौन से उद्योग हैं। तो 1948-49 में national news print and paper mill खोली गई थी और वह कहां पर है? तो वह नेपानगर बुरहानपुर में है। कहां पर है? Nepanagar Burhanpur. National news print, national news print and paper mill, ध्यान रखना अखबारी कागज की मिल है। ये कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि अखबारी कागज की मिल कहां पर है और कब खोली गई थी, तो 1948-49 में खोली गई थी, नेपानगर बुरहान में खोली गई थी। दोनों नाम मिलते हैं, अखबारी कागज भी मिल सकता है, national news print and paper mill भी मिल सकता है। Orient paper mill, Orient paper mill जो है वो अमला, अमलाई शहडोल में खोली गई है। इसके बाद आता है महीन कागज बनाने के कारखाने। तो महीन कागज मतलब जो छोटे-छोटे रेशों के द्वारा कागज बनाए जाते हैं, वह उसका कारखाना कहां पर है? तो महीन कागज बनाने का कारखाना है इंदौर में। इसके बाद आता है नोट बनाने का जो कागज है या सिक्योरिटी पेपर मिल है, अर्थात नोट जिन कागज से छपते हैं या फिर जो स्टाम्प ड्यूटी पेपर होते हैं, स्टाम्प पेपर होते हैं, जो जिनका उपयोग सिक्योरिटी पेपर के रूप में किया जाता है, वह बनाने का कारखाना कहाँ है? तो वह है होशंगाबाद में। ध्यान रखना, नोट बनाने का कागज का कारखाना अलग है और नोट बनाने का कारखाना अलग है। कागज कहाँ पर बनता है? होशंगाबाद में बनता है। और नोट बनाने का कारखाना कहाँ है, जिसे करेंसी प्रिंटिंग प्रेस कहा जाता है, तो वह देवास में है। कहाँ पर है? देवास में। देवास में, मध्य प्रदेश के देवास में नोट छापे जाते हैं, लेकिन उन नोटों का कागज कहाँ पर बनता है? होशंगाबाद में बनता है। अखबारी कागज मिल कहाँ पर है, जो सबसे पहली खोली गई थी, तो वह कहाँ पर है? नेपानगर बुरहानपुर में है। और ओरिएंट पेपर मिल कहाँ है? तो अमलाई शहडोल में है। इसके अतिरिक्त भी मध्य प्रदेश में भोपाल, रतलाम और ग्वालियर में भी बहुत सारे कागज कारखाने स्थापित हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बीड़ी उद्योग। जो बीड़ी है धूम्रपान के लिए उपयोग में लाई जाती है, इसका निर्माण कैसे होता है? तो एक तेंदू का वृक्ष होता है, तेंदू के वृक्ष के जो पत्ते होते हैं उन पत्तों का संग्रहण करके उनको सुखाया जाता है और उनको सुखाने के बाद उसमें जर्दा जो भरा जाता है, जर्दा भर के उसकी एक प्रकार की बाती टाइप की बनाई जाती है, उससे क्या बनता है? बीड़ी बनती है। तो बीड़ी उद्योग कहाँ पर है? तो यदि हम बीड़ी उद्योग के मुख्य केंद्र की बात करें तो वह कहाँ पर है? जबलपुर और छतरपुर आदि क्षेत्रों में है। क्यों? क्योंकि ये जो क्षेत्र है यहाँ पर तेंदू पत्ता की बहुतायता पाई जाती है, तेंदू के जो वृक्ष हैं वो बहुत मात्रा में पाए जाते हैं। तो बीड़ी बनाने के जो उद्योग के केंद्र हैं वो कहाँ पर है? मुख्यतः जबलपुर और छतरपुर में है। तेंदू पत्ता से बीड़ी बनाई जाती है, तो ये पूछा जा सकता है कि किस वृक्ष के पत्ते से बीड़ी बनाई जाती है, तो तेंदू के पत्ते से बनाई जाती है। प्रदेश में बीड़ी के कितने कारखाने हैं? तो लगभग 260 कारखाने हैं। कितने हैं? 260 कारखाने हैं। स्थानीय लेवल पर रोजगार प्रदान करने वाला बहुत अच्छा उद्योग है। फिर आता है लकड़ी चीरने का उद्योग। लकड़ी चीरने का उद्योग कहाँ पर है? तो यदि हम बात करें तो लकड़ी चीरने का उद्योग मुख्यतः तो जबलपुर में है और प्रदेश में इसके कितने हैं? 113 कारखाने हैं। कितने कारखाने? 113 कारखाने हैं। इसका मुख्य केंद्र कहाँ पर है? जबलपुर में है। लेकिन इसके अलावा भी छिंदवाड़ा और मंडला में भी लकड़ी चीरने के कारखाने विद्यमान हैं। कत्था उद्योग की बात करते हैं तो कत्था कैसे बनता है? तो खैर की लकड़ी से कत्थे का निर्माण किया जाता है। मध्य प्रदेश में खैर वृक्षों की अधिकता होने के कारण कत्था उद्योग का विकास हुआ है। मध्य प्रदेश में कत्था किस जनजाति द्वारा एकत्रित किया जाता है, प्रश्न पूछा गया है। तो खैरवार जनजाति, खैर के वृक्ष के आधार पर ही जनजाति का नाम खैर है। तो जो खैरवार जनजाति है इसका प्रमुख व्यवसाय ही यही है, कत्थे, कत्थे का निर्माण करना। किस वृक्ष से किया जाता है? खैर के वृक्ष से किया जाता है। इसके उद्योग कहाँ पर हैं? तो शिवपुरी, बानमोर और मुरैना में है। कहाँ कहाँ पर है? शिवपुरी में है और बानमोर मुरैना में है। लाख उद्योग की बात करते हैं तो लाख बनाने का कारखाना कहाँ पर है? उमरिया में है। लाख आपने देखा होगा कि आ, पहले आपके जो दादा दादी हुआ, दादा दादी होते थे तो वह लाखे की चूड़ियाँ पहनते थे, मेलों में लाखे की चूड़ियाँ मिलती थी, ठीक है। तो यह एक वृक्ष से निकाला जाता है, वृक्ष के दूध से निकाला जाता है और उसका कारखाना कहाँ पर है? उमरिया में है। दिया सलाई, जो माचिस होती है उसे दिया सलाई कहा जाता है। तो दिया सलाई बनाने का कारखाना कहाँ पर है? ग्वालियर में है। ध्यान रखना, दिया सलाई के लिए जो लकड़ी होती है, मतलब कच्चे माल के रूप में किसका उपयोग होता है? लकड़ियों का ही होता है।
रसायन आधारित, रसायन एवं गैस आधारित उद्योगों की बात कर लेते हैं। तो आपके सिलेबस में जितनी चीज़ें थी मुख्य परीक्षा में वो हमने अध्ययन कर लिया है, लेकिन इसके अलावा भी रसायन और गैस आधारित उद्योग मध्य प्रदेश में प्रमुख स्थान रखते हैं, इसलिए हम इनको भी नहीं छोड़ेंगे। क्या भरोसा पीएससी पूछ ले, इसलिए आप तैयार रहिएगा, ठीक है। चलिए हम इनका भी अध्ययन कर लेते हैं कि रसायन और गैस आधारित आखिर कौन कौन से मध्य प्रदेश में उद्योग लगाए गए हैं। एक उद्योग लगाया गया है जो कि आगासौद तेल शोधक कारखाने के नाम से जाना जाता है। क्या नाम से? आगासौद तेल शोधक कारखाने। ये कहां पर है? यह बीना में है, मध्य प्रदेश के बीना में है, जो कि सागर डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत आता है। भारत में ओमान रिफाइनरी लिमिटेड द्वारा सागर जिले की बीना में आगासौद 6 मिलियन टन क्षमता के तेल शोधक कारखाना की स्थापना की गई है। ध्यान रखना कहां पर है? सागर जिले के बीना के आगासौद में है और ये किसके सहयोग से है? तो ओमान रिफाइनरी लिमिटेड के सहयोग से खोली गई है। यहां पर जो गैस है वो कहां से मंगाई जाती है? वह ओमान से आती है। कहां से आती है? ओमान से। फिर है मीथेन गैस पाइपलाइन। यहाँ पर मीथेन गैस पाइपलाइन का भी विकास किया जा रहा है, जो कि रिलायंस गैस पाइपलाइन लिमिटेड ने सुहागपुर शहडोल से फूलपुर उत्तर प्रदेश तक कोयले गैस परिवहन के लिए इस पाइपलाइन का विकास किया है। ध्यान रखना, कोयले की जो गैस होती है इसके परिवहन के लिए किसने? रिलायंस गैस पाइपलाइन लिमिटेड ने इसका विकास किया है। कहां से कहां तक है? तो यह सुहागपुर शहडोल से फूल, फूलपुर उत्तर प्रदेश तक इसका विकास किया जा रहा है। इसके बाद डिटर्जेंट निर्माण कारखाने। डिटर्जेंट निर्माण कारखाने की बात करें तो यह पीथमपुर, छिंदवाड़ा, मालनपुर और मंडीदीप में है। मालनपुर भिंड में आता है और मंडीदीप कहां पर आता है? रायसेन में आता है। तो पीथमपुर धार में आता है, आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, उनको हम डिटेल में अभी आगे पढ़ेंगे। तो डिटर्जेंट बनाने के कारखाने कहां पर हैं जिनसे कपड़े साफ किए जाते हैं? तो यह बनाने के कारखाने पीथमपुर, छिंदवाड़ा, मालनपुर और मंडीदीप में हैं। उर्वरक तथा कीटनाशक संयंत्र कहां पर स्थापित किए गए हैं? तो यह रैसलपुर होशंगाबाद में निजी एवं सार्वजनिक भागीदारी से स्थापित किया गया है। इसके साथ ही उर्वरक और कीटनाशक बनाने का कारखाना बीना में भी स्थापित है। पेट्रो रसायन आधारित उद्योग की बात करते हैं तो यह भोपाल, मंडला, पीथमपुर धार, सीहोर तथा जबलपुर में स्थापित किए गए हैं। तो पेट्रो रसायन आधारित उद्योग कहाँ पर हैं? तो यह भोपाल, मंडला, पीथमपुर धार और पीथमपुर धार में आता है और सीहोर तथा जबलपुर में स्थापित किए गए हैं। तो ये हुए सारे उद्योग जिनका वर्गीकरण हमने देखा कि मध्य प्रदेश में कितने प्रकार के उद्योग पाए जा रहे हैं। अब कुछ और जानकारी है जो कि मध्य प्रदेश के उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए महत्वपूर्ण है या मध्य प्रदेश में उद्योग के विकास के लिए सरकार ने भिन्न-भिन्न कदम उठाए हैं, उनको भी हम देख लेते हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश में इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का निर्माण किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का निर्माण इसलिए किया जा रहा है ताकि मध्य प्रदेश में उद्योगों को बढ़ावा मिले, जो विदेशी निवेशक कंपनियां हैं वो मध्य प्रदेश की ओर आकर्षक हों और उनके लिए जिन जिन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है उन कठिनाइयों से उन्हें निजात मिले। साथ ही साथ उद्योग को बढ़ावा देने के लिए जितनी भी आवश्यक परिस्थितियां हैं वो सारी आवश्यक परिस्थितियां वहां पर उपलब्ध हों।
तो किस आधार पर बनाया जा रहा है? तो यमुना एक्सप्रेस वे की तर्ज पर तीन इंडस्ट्रियल कॉरिडोर को तैयार किया जा रहा है मध्य प्रदेश में। इनका मुख्य उद्देश्य है कि प्रदेश के सभी हिस्सों का समान रूप से विकास होना। अर्थात मध्य प्रदेश में अभी तक क्या है, मध्य प्रदेश में एक क्षेत्र ऐसा है जिसे हम पश्चिमी क्षेत्र कहते हैं, मालवा क्षेत्र कहते हैं, जो कि उद्योग की दृष्टि से बहुत विकसित हुआ है। लेकिन एक क्षेत्र ऐसा है जिसे मध्य प्रदेश का पूर्वी और दक्षिणी क्षेत्र कहते हैं, वह है खनिज संसाधन की दृष्टि से तो परिपूर्ण है, लेकिन वहां पर उद्योग की दृष्टि से वह बहुत पिछड़ा हुआ है। तो सारे मध्य प्रदेश का एक साथ विकास हो, इसके लिए यह मध्य प्रदेश इंडस्ट्रियल कॉरिडोर का विकास किया जा रहा है। इन कॉरिडोर के द्वारा यह अध्ययन किया गया कि कहां पर किस प्रकार के उद्योग खोले जा सकते हैं। जहां पर भारी उपकरण है वहां पर भारी उपकरण उद्योग खोल दो, जहां पर पर्यटन स्थल है वहां पर पर्यटन स्थल के लिए उद्योग खोल दो। तो इस तरीके से उद्योगों का विकास किया जा रहा है उस स्थान की परिस्थिति को देखते हुए। तो कॉरिडोर बनाने से यहाँ निवेशकों को बेहतर सुविधाएं मिलेंगी और यह कॉरिडोर निम्नलिखित हैं। तो निवेशकों को बेहतर सुविधाएं मिलें, मिलने, मिलाने के लिए, दिलाने के लिए, जिस कारण ये जो निवेशक हैं वो मध्य प्रदेश की ओर आकर्षक हों। तो कौन-कौन से खोले गए हैं? तो पहला है Indore Bhopal industrial corridor. Bhopal Indore industrial corridor जो है वो मध्य प्रदेश, भोपाल से लेके इंदौर तक जो रूट है वहाँ पर एक खोला जा रहा है, दोनों तरफ खोला जा रहा है। यह कॉरिडोर 190 किलोमीटर लंबा है। कितना है? 190 किलोमीटर लंबा है और लगभग 1400 एकड़ जमीन पर फैले, फैलेगा। इसके लिए चिन्हित की गई 1400 एकड़ खेती कि इस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर को विकसित कितने में किया जाएगा? 1400 एकड़ खेती में विकसित किया जाएगा। कितने लंबे क्षेत्र में फैला हुआ है? 190 किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। इस रूट में दोनों ओर pharma, IT, real estate, auto कंपनियां आदि सेक्टर स्थापित किए जाएंगे। तो क्या-क्या स्थापित किए जाएंगे यहां पर? यहां पर pharma, industries, IT, real estate, auto कंपनियां, इनकी स्थापना की जाएंगी सड़क के दोनों ओर, ध्यान रखना। इसका विकास भी कितने भागों में किया जा रहा है? चार भागों में किया जा रहा है। अगला है भोपाल बीना इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। क्या है? भोपाल बीना। भोपाल से लेके बीना तक का जो एरिया है वहां पर एक कॉरिडोर स्थापित किया जा रहा है जिसे कहा जाता है भोपाल बीना इंडस्ट्रियल कॉरिडोर। यह कितने किलोमीटर लंबा है? तो 140 किलोमीटर लंबा है और इसके लिए 1000 एकड़ जमीन चिन्हित की गई है। कितनी? 1000 एकड़ जमीन चिन्हित की गई है और लंबा कितना है? 140 किलोमीटर है। इस रूट में टूरिस्ट सेंटर, ध्यान रखना, क्या खोले गए हैं? टूरिस्ट सेंटर रूप में विकसित किया गया है, क्योंकि यहां पर और तो ज्यादा कुछ है नहीं, तो टूरिस्ट सेंटर विकसित किए गए हैं। सांची के आसपास का क्षेत्र इंडस्ट्रियल टूरिस्ट सेंटर के रूप में तैयार किया जाएगा। अगला है जबलपुर सिंगरौली, सिंगरौली कटनी कॉरिडोर। जो जबलपुर सिंगरौली कटनी कॉरिडोर है यह मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कॉरिडोर है। कैसा है? सबसे बड़ा कॉरिडोर है। इसके लिए 300 300 किलोमीटर लंबा रहेगा और इसके लिए जो भूमि चिन्हित की गई है वह 1800 एकड़ भूमि चिन्हित की गई। कितनी जमीन चिन्हित की गई है? 1800 एकड़। यह मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा कॉरिडोर है। इसके विकास होने पर पूरा क्षेत्र विशेष इंडस्ट्रियल एरिया के रूप में विकसित हो जाएगा। कैसा? विशेष इंडस्ट्रियल एरिया के रूप में विकसित हो जाएगा। यहाँ पर किस किस के उद्योग लगाए जाएंगे, इंडस्ट्रीज खोली जाएंगी? तो हेल्थ, फूड जैसी सभी सेक्टरों के साथ एग्रीकल्चर को भी विशेष प्रमुखता दी जाएगी, क्योंकि इस क्षेत्र में एग्रीकल्चर के लिए विशेष महत्व है। एग्रीकल्चर के लिए ही यहाँ पर इंडस्ट्रीज विकसित की जा रही है। तो यहाँ पर क्या है, हेल्थ है, फूड है, ऐसे सभी उद्योग इंडस्ट्रीज खोली जाएंगी, साथ ही साथ एग्रीकल्चर की भी यहाँ पर प्रमुखता होगी। मध्य प्रदेश में औद्योगिक इकाइयों को सुविधा देने तथा बेहतर प्रबंधन हेतु औद्योगिक विकास केंद्रों को भी स्थापित किया जाएगा। प्रदेश में विभिन्न 25 जिलों में, प्रदेश के जिलों में 25 औद्योगिक केंद्र स्थापित किए गए हैं। कितने? मध्य प्रदेश के जितने भी जिले हैं, बावन जिले हो चुके हैं, इनमें 25 औद्योगिक केंद्र स्थापित किए गए हैं और इनमें से 6 केंद्र ऐसे हैं जो कि केंद्र सरकार द्वारा स्वीकृत हैं। किसके द्वारा? केंद्र सरकार। तो यह प्रश्न भी पूछ लिया जाता है कि केंद्र सरकार द्वारा कौन कौन से उद्योग स्वीकृत हैं या कौन कौन से उद्योग केंद्र सरकार द्वारा उद्योग स्वीकृत हैं और कौन से राज्य सरकार द्वारा। तो इनको हम एक नज़र में देख लेते हैं। प्रीलिम्स की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण है और मुख्य परीक्षा में तीन नंबर की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि पूछा जा सकता है कि यह उद्योग कहाँ आता है, स्थान आपसे पूछा जा सकता है। तो केंद्र सरकार द्वारा जो छह उद्योग हैं स्वीकृत हैं, कौन कौन से हैं? तो पीथमपुर, पीथमपुर कहाँ पर आता है? धार में आता है। इसके बाद आता है मालनपुर, मालनपुर कहाँ आता है? भिंड। ध्यान रखना, पीथमपुर कहाँ आता है? धार में है, इंदौर के पास में, लेकिन आता किसमें है? धार जिले में। मालनपुर आता है भिंड में। मेघनगर आता है झाबुआ में। मेघनगर कहाँ आता है? झाबुआ में आता है। मनेरी आता है मंडला में। मनेरी कहाँ? मंडला में। पीलूखेड़ी आता है राजगढ़ में और पुरैना आता है पन्ना में। पुरैना पन्ना में, पीलूखेड़ी राजगढ़ में, मनेरी मन्ना मंडला में, मेघनगर झाबुआ में, मालनपुर भिंड में और पीथमपुर धार के अंतर्गत आता है। इसके अतिरिक्त मध्य प्रदेश शासन द्वारा जो स्वीकृत केंद्र हैं उनको भी हम समझ लेते हैं कौन कौन से हैं। बैड़न सिंगरौली में आता है। बैड़न कहाँ आता है? सिंगरौली में आता है। मंडदीप आता है रायसेन में। ध्यान रखना, मंडदीप के नाम से हमें लगता है कि भोपाल के पास में है, लेकिन यह भोपाल जिले में ना आकर कहाँ पर आता है? यह रायसेन जिले में आता है। चंद्रपुर छतरपुर में है, सिद्धगवां सागर में है, जावरा रतलाम में है, बगासपुर नरसिंहपुर में आता है। तो ये इतने सारे औद्योगिक केंद्र हैं, और भी हैं, लेकिन ये जो मुख्य मुख्य हैं जिनको याद करना जरूरी है, जो कंफ्यूजन पैदा करते हैं, वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। चलिए बात कर लेते हैं इन्हीं कॉरिडोर में से कुछ कुछ महत्वपूर्ण कॉरिडोर। एक है पीथमपुर। पीथमपुर क्या है? तो पीथमपुर किसके अंतर्गत आता है? तो धार जिले के अंतर्गत आता है। क्या है? औद्योगिक केंद्र है। यहां पर क्या बनाया जाता है? तो यहां पर ऑटोमोबाइल और कार निर्माण के उद्योग निर्मित हैं। कौन कौन से हैं? ऑटोमोबाइल और कार निर्माण के उद्योग यहां पर स्थापित किए गए हैं। इसी कारण से इसे मध्य प्रदेश का डेट्राइट कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मध्य प्रदेश का डेट्राइट।
पीथमपुर में Kinetic, Honda, Eicher, Mitsubishi, Hindustan Motors, Bajaj, Tempo की इकाइयाँ स्थापित की गई हैं। यहाँ पर ये चीज़ें बनाई जाती हैं, इन कंपनियों की यहाँ पर इकाइयाँ हैं। साथ ही साथ ये बनाती क्या हैं, तो यह है स्टील रोलिंग मिल्स, विद्युत उपकरण, लोहे के तार, फूड प्रिजर्वेशन, बैटरी रसायन, बस की बॉडी, कृत्रिम धागा, इन सब का निर्माण यहाँ पर किया जाता है। तो यदि आपसे पीथमपुर पूछ लिया जाए तो आपको थोड़ी बहुत जानकारी होना चाहिए कि पीथमपुर किस राज्य, किस जिले के अंतर्गत आता है, यहाँ पर कौन-कौन सी कंपनियां हैं, यहाँ पर क्या बनाया जाता है, साथ ही साथ इसे किसकी उपमा दी जाती है, तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। आगे बात कर लेते हैं मालनपुर। मालनपुर किसके अंतर्गत आता है? भिंड जिले के अंतर्गत आता है। कहाँ पर आता है? भिंड जिले के अंतर्गत आता है, ग्वालियर के नज़दीक है। मालनपुर में स्टील स्ट्रिप्स इकाई, पॉली पाइप, दवाएं, रसायन picture tube, gas cylinder, Crompton मीप्स के कारखाने और फोम के गद्दे के साथ साथ पॉलीथिन बैग भी बनाए जाते हैं। बात कर लेते हैं मेघनगर। मेघनगर किसके अंतर्गत आता है? तो झाबुआ के अंतर्गत आता है। तो यह झाबुआ जिले में स्थित है। यहाँ पर लोहे के सामान जैसे कि sponge iron, tube angle, pole तथा रासायनिक उद्योग जैसे कि उद्योग alcohol, polyester, staple fibre, sodium sulphide आदि के उद्योग, आदि के उद्योग लगाए गए हैं। एक कुछ लघु उद्योग भी यहाँ पर स्थापित किए गए हैं, जैसे कि नायलॉन की रस्सी यहाँ पर बनाई जाती है, स्पिनिंग मिल, माचिस उद्योग यहाँ पर स्थापित किए गए हैं। इसके बाद आता है मंडदीप, जो कि रायसेन जिले के अंतर्गत आता है। यहाँ पर 55 बड़ी औद्योगिक fibre Hindustan Electrographa, MP, United Pesticide and Chemical, Oswal Agro Industries, Central India, soya product, product, Reliance drug mill और पॉलीप्रोपीलीन आदि बड़ी औद्योगिक इकाइयां यहां पर कार्य कर रही हैं। आप ध्यान रखना, यहां से क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना कम है, क्योंकि आपके सिलेबस में है वन आधारित उद्योग या खनिज आधारित उद्योग या कृषि आधारित उद्योग, तो उद्योग आपसे पूछे जाएंगे। लेकिन अतिरिक्त मैंने थोड़ी सी जानकारी इनके विषय में दे दी है कि आपको पता होना चाहिए कि उद्योग कहां पर हैं, कौन सी कंपनियां यहां पर कार्य कर रही हैं और कंपनियों के साथ साथ यहां पर किस चीज़ का निर्माण किया जाता है। तो दोस्तों, इसके साथ ही मध्य प्रदेश के अंतर्गत आने वाले उद्योग का जो चैप्टर है वो समाप्त होता है। इसके बाद आपके जो सिलेबस में तीसरी यूनिट की अंतिम इकाई है या ती, तीसरी यूनिट या तीसरी इकाई का अंतिम वाला जो टॉपिक है, जिसमें जनजातियां और मध्य प्रदेश की पिछड़ी, विशेषकर पिछड़ी जनजातियों के विशेष संबंध में आपको पढ़ना है, उसका अध्ययन हम अगली वीडियो से स्टार्ट करेंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं हम अगली वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।